बरसात का मौसम हमिरपुर के लोगों के लिए परिशानी बना हुआ है और हमिरपुर के बीचों बीच से गुजरने बाली धरमशाला शिमला राजमार्क पर गड़े पढ़ने और सिब्रेस लाइन के तूटने के कारण समस्या बनी हुई है सिब्रेस के गंदे पानी के सड़क के उपर से बहने से हर बक दिक्कत बनी हुई है और बाहन चालकों के साथ-साथ पैदल आवाजाही करने बालों को भी परिशानी छेलनी पड़ रही है बरसात का मौसम हमिरपुर के लोगों के परिशानी का सबब बना हुआ है और हमिरपुर के बीचों बीच से गुजरने वाले दर्मशाला सिमला राजमारिक पर घड़े परने और सीवरेस लाइन के टूटने के कारण समस्या बनी हुई है सीवरेस का गंदा पानी सड़क के उपर से बहने से हर बक दिक्कत बनी हुई है और बहांचालकों के साथ साथ पैदल आवाजाही करने वालें को भी परिशानी जीलनी पड़ रही है साथ ही दुकानदारों को गंदे पानी और बद्बू नुमा महाल में काम करना पड़ रहा है बहीं गड़ों के चलते हर बक दुर्गटनाओं का अंदेशा बना हुआ है स्तानी दुकानदारों का कहना है कि बरसाथ में पूरी सड़क पर गड़े पड़े हुए है और जब साथ में सीडरीस लाइन के टूच जाने के कारण गंदगी नुमा महाल बना हुआ है लोगों ने मांग की है कि समस्य का जब निवरारन किया जाए लोगों ने बताया कि सड़क पर गड़े पड़े होने से दो पहिया बाहन चालक दुर्गटना होने से बचे हैं और बड़ी गाड़ियों को भी गुजरने में दिक्कतें पेशा रही है उन्होंने बताया कि गड़ साम को भी बाइक सवाद जक्मी हुए है जिसते हर बक्त गड़ों से खत्रा बना हुआ है तो वो कैसे समल पाएगा तो प्रशासन से अनुरोद है कि इन खट्डों को किसी ना किसी तरह पूरब किया जाए अज देखे सर आपने थोड़ देर पहले देखा मेरी बाइक स्कीट होगी जिस कारण से मैं प्रशासन से अनुरोद करूँगा कि हम जैसे थोड़े ठीक है हमारे हालाग हुआ है तो हम थोड़े समल गे लेकर अगर कोई भुजर्ग होता तो घर जाता तो प्रशासन से अनुरोद है कि इन प्रशासनी को किसी तरह से और हमारा जो कमेटी अरिया उसकी रिस्पॉंसिबिटी बनती है कि इसको ठीक किया जाए है तो प्रशासनी असभी में क्या कर रही अब यह तो प्रशासनी समय सकती है और बोल सकती है फ्деह ऐक मैं के चांप सब जाए है कि अपने उरफोन दोपनि निशक और यह गोड़ा जो सावक निOR में पूलराय निशलप थैर आप पर स्पड़स के इसनग बतलएीच फस्ऊंदर्ट कुल में पूछाते है कॉलों करक अब तृम सब्सक्ति है और यहांकर अंुदा भीट अटकर सब्सक्राइब रही है इस सीवरिस प्लैन से और यहां पर तूरे रोड जो खट बन गया है पूरा तो क्या महांदर पर हमारी मांगिए कि इस रोड को ठीक किया जाए और यहां से लोग स्रक्षिस चलें सकते हैं चलको ने बताया कि पूरी सडक की हालत खराब बने हुए है और जिला परशाषिन को जल सडकों की हालत सुधारने के लिए कुछ करना पड़ेगा ताकि लोगों की समस्या का समादान हो सके कारिगरम में बक्तो चलाए शुर्चेश ब्रेक काई मलते हैं ब्रेक के बाद